एक गांव में एक साधु बाबा रहते थे। साधु बाबा के विषय में ऐसी चर्चा थी कि जब भी बारिश की उस गांव को आवश्यकता पड़ती है, साधु बाबा बारिश करवा देते हैं। ऐसा गांव वाले भी मानते थे कि हमें जब भी बारिश की आवश्यकता पड़ती है, हम साधु बाबा के पास अपनी ये इच्छा लेकर जाते हैं और बारिश हो जाती है। तभी ये धीरे धीरे ये बाबा के विषय में और उनके गांव के विषय में ये बातें चारों तरफ फैल जाती हैं। फैलते फैलते ये बातें स्कूलों तक भी पहुंचती है और उन स्कूलों के बच्चे जब सुनते हैं तो कुछ चार पांच बच्चों का समूह कहता है कि हमें तब तक विश्वास नहीं होगा जब तक कि बाबा के सामने ऐसा देख नहीं लेते। लेकिन आपस में चर्चा करते हैं कि मित्र, ऐसी यदि बात है तो साइंस कहती है कि यदि बाबा के नाचने से बारिश होती है तो फिर क्यों हमारे नाचने से बारिश नहीं होगी। इसका मतलब यही है कि उस गांव में जाकर कोई भी नाचे तो बारिश का होना अवश्यंभावी है। इसी कथन को सिद्ध करने के लिए वह लोग गांव की तरफ चल दिए। जब चारों बच्चे गांव में आकर के गांव वालों से बताया कि भाई हम लोग नाचेंगे और यहाँ बारिश होगी। गांव वाले जब इस बात को सुने तो सीधे बाबा के पास पहुंच गए और यहाँ की सारी बातों का वर्णन बाबा से बताए। इस प्रकार उन लड़कों ने एक एक करके नाचना शुरू कर दिया। पहला लड़का लगभग एक घंटे तक नाचा, दूसरा लड़का भी कुछ इसी प्रकार डांस किया, तीसरा लड़का भी, और इसी प्रकार चौथा लड़का भी पाँच छः घंटे नाच करके थक कर चूर होकर बैठ गया। इस प्रकार देखा गया कि किसी भी लड़के से नाचने के बाद बारिश नहीं हुई। बाबा को ये खबर मिल चुकी थी कि चार लड़के इस सिद्धि को सिद्ध करने के लिए यहाँ आए हुए हैं, तो इसको देखते हुए बाबा भी वहाँ पहुँचे। लोगों ने बोलना शुरू कर दिया कि बाबा अब बारी आपकी है, इस वचन को सिद्ध करके आपको दिखाना होगा। बाबा ने कहा अच्छी बात है। बाबा का उस गांव में बहुत ही मान सम्मान था। बाबा अपने गांव वालों की बातों को टाल नहीं सकते थे। बाबा ने कहा ठीक है, जैसी आपकी मर्जी। बाबा भी नाचना शुरू कर दिए। बाबा भी सुबह से नाचना शुरू किए थे, लेकिन दोपहर हो गई, बारिश नहीं हुई। धीरे धीरे शाम होने को चली, फिर भी बारिश नहीं हुई। लेकिन अंत में देखा गया कि जब शाम हो गई थी और अंधेरा होने वाला था, बादलों की गड़गड़ाहट आकाश में सुनाई देने लगी, बिजली की चमक दिखाई देने लगी और अचानक बारिश, बहुत तेज बारिश आरंभ हो गई। सभी लोग किलकारियाँ, सभी लोगों की किलकारियाँ गूंजने लगी, सभी लोग ताली बजाने लगे, हर्षोल्लास से पूरा माहौल भर गया। और तब ये बच्चों ने पूछा कि बाबा हमें क्षमा करो बाबा, हमें भारी बहुत गलती हुई हमसे बाबा, लेकिन एक बात तो अवश्य है कि जब हम नाचे तो बारिश नहीं हुई, परंतु आप नाचे तो बारिश हुई।
ऐसा क्यों? बाबा ने कहा, तुम्हारे और हमारे में केवल एक ही फर्क है, तुम लोगों ने नाचा और थक कर हार गए, जबकि मैं ये सोच रहा था कि अगर मैं नाचूंगा तो बारिश को होना ही पड़ेगा, और दूसरा, मैं तब तक नाचूंगा जब तक कि बारिश ना हो जाए। यही दोनों बातों ने मुझे सफल बना दिया। अगर किसी भी व्यक्ति को अपने जीवन में सफल बनना है तो उन्हें इन्हीं दोनों बातों का पालन करना होगा। अर्थात जो उन्होंने अपना लक्ष्य का चुनाव किया है उसमें विश्वास करना होगा और तब तक कार्य करना पड़ेगा जब तक कि उनका गोल उन्हें प्राप्त न हो जाए।